परिक्षा रीट 2021 को इस्थगित करने के आधिकारी घोशना कर दी है बोड ने COVID-19 महामारी के चलते 20 जून को प्रस्तावित रीट परिक्षा इस्थगित कर दी है नई तिति की घोशना भी जल्द ही की जाएगी पिछले कई दिनों से COVID-19 की भयंकर इस्थितियों को देखते वे 20 जून को आयोजित होने वाली इस परिक्षा को इस्थगित ही माना जा रहा था परिक्षा के एडमिट कार्ट भी जारी नहीं किये गए थे सरकारे पिछले कई दिनों से नई परिक्षा तिति पर मन्थन कर रही है लेकिन गुरुआर को इसे टालने का आधिकारिक एलान कर दिया गया राजिस्तान मादे में शिक्षाबोड ने रीट की आधिकारिक वेबसाइट रीट bser21.com पर इस संबंध में नोटिस जारी कर दिया राजिस्तान बोड ने नोटिस में कहा कि रीट 2021 परिक्षा पूरु में 25 अपरेल 2021 को आयोजित की जाने वाले थी जिसे EWS ट्रेणी के वंचितरे अभ्यरतियों को अफसर देने के लिए बदल कर अगली तिति 20 जून 2021 की गोशना राजिस सरकारद्वारा की गई थी क्योंकि अब 20 जून 2021 की परिक्षा भी COVID-19 संक्रमन के द्रश्टिगर इस्थगित की जा चुकी है काजिस्थान सरकारद्वारा नवीन तिति की घोशना शीकर ही की जाएगी रीट का सेटिफिकेट भी सीटेट की तरह लाइफ टाइम वैलिट किया जा सकता है शिक्षा विफाग ने इस मसले पर विचार विमर शुरू कर दिया है वर्तमान में रीट के सेटिफिकेट के वैलिटिती तीन वर्ष है 2015 से पहले इसकी वैज़ता साथ वर्ष की थी शिक्षा मंतरी गोविन सिंग डोटा सरा ने बुद्धवार को सचीवाले में चार गंटे तक बैठक की इस बैठक में शिक्षा विभाग की लंबित भरतियों पर चर्चा की गई बैठक के बाद उन्होंने ट्वीट कर कहा आज सचीवाले में शिक्षा विभाग में आयोजित बैठक में मीडिया रिपोर्ट की बात की जाए तो डोटा सरा ने ये भी कहा कि सीट टेट की सर्टिफिकेट की लाइफ टाइम वैलिडिटी कर दी गई है इसमें एंसी टीए की और से जारी की गए दिशाने देशों का विश्लेशन किया जा रहा है अभी विभाग को एंसी टीए का पत्र नहीं मिला है पत्र मिलने के बाद सभी पहलों पर विचार किया जाएगा और रिट सर्टिफिकेट की वैलिडिटी लाइफ टाइम करने को लेकर भी फैसला लिया जाएगा विभाग चाहता है कि आगामी रिट के लिए फर्म रियोपन होने से पहले इस पर निर्ने कर लिया जाए